तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे पोहे का इतना टेस्टी कुरकुरा चटपटा नाश्ता की। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट नाश्ता है ये। आप टी टाइम स्नैक में बना सकते हैं या छोटी मोटी पार्टी हो या कोई झटपट कुछ नाश्ता बनाना हो, भूख जोरों की लगी है तो ये नाश्ता बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। चलिए दोस्तों बनाते हैं। इसके लिए हमने एक कप पोहा लिया हुआ है। आप कोई भी पोहा ले सकते हैं। तो ये हमारा घर का पोहा है, आप बाज़ार वाला भी ले सकते हैं। तो इसे हम पहले एक दो बार धो देंगे अच्छे से पोहे को। उसके बाद इसे हम थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट के लिए रखेंगे इसे फुला करके इसमें पानी में। तो चलिए पाँच मिनट बाद देखिए पोहा अच्छे से फूल चुका है और इसे अच्छे से मैश कर लेते हैं। तो देख सकते हैं पोहा को हमने अच्छे से मैश कर लिया हुआ है और इसमें हम डालेंगे एक उबला हुआ आलू। तो बड़े साइज़ का आलू था दोस्तों, तो एक ही हमने लिया है और उसे कद्दूकस कर लिया है। और दो इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, एक छोटी सी प्याज डालेंगे और धनिया का पत्ता थोड़ा सा डालेंगे, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, एक चम्मच जीरा डालेंगे और इसमें डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। एक प्लेट में हमने तेल से ग्रीस कर लिया हुआ है और इसे अच्छे से इस पर फैलाएँगे और इसका हम एक शेप देंगे। तो चौकोर शेप देंगे दोस्तों इसका, आप जैसा चाहे वैसा शेप दे सकते हैं। तो इस तरीके से पहले इसे सेट कर लेंगे और 10 मिनट के लिए इसे सेट होने के लिए रख देंगे। देख सकते हैं दोस्तों। और ये देखिए इसे क्या करेंगे, अच्छे से मैश कर लेंगे। तो देख सकते हैं इसके जगह पर आप ब्रेड क्रम्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और चलिए एक बाउल लेंगे छोटी सी, उसमें हम डालेंगे दो चम्मच मैदा और एक चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक घोल तैयार करेंगे। तो घोल को हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, बस पतला ही घोल चाहिए। देख सकते हैं दोस्तों। और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए घोल को बनाएंगे ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना पड़े। तो घोल तैयार हो गया है, देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसे ही चाहिए। और ये देखिए ये भी सेट हो चुका है। तो चलिए इसे हम अब काट करके शेप दे देते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों इस तरीके से इसे हम कट कर लेंगे। तो बहुत आसान है ये नाश्ता बनाना। आप इसे बना करके दो से तीन दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में।
और जब मन करे तब इसे आप फ्राई करके खा सकते हैं। इसे आप सेलो फ्राई करेंगे तो भी अच्छा लगेगा और डीप फ्राई करेंगे तो भी बहुत ही बढ़िया लगेगा। ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बनता है। तो ये देखिए दोस्तों, इसकी मोटाई देख सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही रखना है हमें। तो चलिए दोस्तों, हमने सारे नाश्ते को एक प्लेट में निकाल लिया हुआ है और इस घोल में इस नाश्ते को हम डालेंगे इस तरीके से। और उसके बाद जो ये क्रम्स है इसमें हम इसको अच्छे से लपेट लेंगे इस तरीके से। इस तरीके से सारे नाश्ते को हम लपेट लेंगे। और चलिए दोस्तों, इसे फ्राई कर लेते हैं। तो तेल हमारा गरम है, मीडियम पे हम फ्राई फ्राई करेंगे इसे। एक साइड जब ये फ्राई हो जाए उसके बाद इसे हम पलट लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, तो नाश्ता हमारा फ्राई हो चुका है। चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं और आपको हम दिखाएंगे कि ये नाश्ता कैसा बना है। तो देखने में तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा है दोस्तों, तो खाने में और ही ज़्यादा बढ़िया लगेगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये नाश्ता तैयार हो गया है, एकदम से क्रिस्पी, करारा और अंदर से सॉफ्ट। तो दोस्तों एंजॉय करिए, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।